जवाहरलाल नेहरू जी भी ने इस प्रकार का बयान दिया था, इंदिरा गांधी जी ने भी इस प्रकार का बयान दिया था, राजीव गांधी जी ने भी इस प्रकार बयान दिया था, आज राहुल गांधी जी बयान दे रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी जब तक है तो कोई माई का लाल आरक्षण को समाप्त नहीं कर सकता है। दलित समाज के आरक्षण के हित में कल भारतीय जनता पार्टी अनुसूचित जाति मोर्चा प्रदेश कार्यालय मुख्यालय पर साढ़े दस बजे दिन में महाधरना का आयोजन किया है। बचने वाला उस घटना से नहीं है, लेकिन इस घटना के यार में जो लोग राजनीति कर रहे हैं वैसे लोगों को राजनीति करने के उचित नहीं है, वैसे लोगों को शर्म लगना चाहिए।
भारतीय जनता पार्टी अनुसूचित जाति मोर्चा कल धरना करेगी। राहुल गांधी ने आरक्षण को लेकर बयान दिया था, उसके बाद भारतीय जनता पार्टी अब प्रदर्शन करने वाली है। हमारे साथ अनुसूचित जाति मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष lakhendra paswan हैं। आप लोग कल प्रदर्शन करेंगे, क्या राहुल गांधी जो बयान दिए उसके बाद?
देखिए, ये राहुल गांधी जी का जो इस प्रकार का बयान है वो भारत के धरती पर नहीं, अमेरिका के धरती पर जाकर बयान देते हैं। जे हम सरकार में आएंगे भी देश के अंदर तो पुनः आरक्षण को समाप्त करेंगे। तो इस प्रकार का बयान राहुल गांधी के देना राहुल गांधी जी के दोहरी चरित्र को दर्शाता है, दोहरी मानसिकता को दर्शाता है। यह राहुल गांधी जी प्रथम बार ऐसा बयान नहीं दे रहे हैं। पंडित जवाहरलाल नेहरू जी भी ने इस प्रकार का बयान दिया था, इंदिरा गांधी जी ने भी इस प्रकार का बयान दिया था, राजीव गांधी जी ने भी इस प्रकार बयान दिया था, आज राहुल गांधी जी बयान दे रहे हैं। और बाबा साहब डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी को सबसे बड़ा ज़्यादा अपमान किसी ने किया है तो कांग्रेसिया ने नहीं किया था। भारत रत्न सम्मान तक लेने नहीं दिया। बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी के लोकसभा चुनाव में हराने का काम किया, ओहो एक अपने पानी पिलाने वाला लोग जो लोग था उसको खड़ा करा कर। तो एससी समाज के, दलित समाज के बाबा साहब भीमराव अंबेडकर जी को ही जब अपमानित करने के काम कांग्रेसिया ने शुरू ने शुरू से किया, तो आज वही मानसिकता आज राहुल गांधी का बयान आकर वही मानसिकता को दिखलाता है। वो आरक्षण समाप्त करने की बात करते हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी देश के यशस्वी माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी जब तक जब तक है और भारतीय जनता पार्टी जब तक है तो कोई माई का लाल आरक्षण को समाप्त नहीं कर सकता है। इसी के उनके बयान के खिलाफ और जो जंगल राज Bihar में स्थापित कुछ दिन पहले कर दिए थे, आज महागठबंधन के लोग भी वही राहुल गांधी के साथ खड़ा है। लालू प्रसाद यादव जी के पार्टी हो या अन्य पार्टी जो महागठबंधन की है, वो भी राहुल गांधी जी के बयान के साथ खड़ा है। उन बयानों के विरोध में और दलित समाज के आरक्षण के हित में कल भारतीय जनता पार्टी अनुसूचित जाति मोर्चा प्रदेश कार्यालय मुख्यालय पर साढ़े दस बजे दिन में महाधरना का आयोजन किया है और पूरे Bihar भर से भारतीय जनता पार्टी अनुसूचित जाति मोर्चा के लोग वहां उपस्थित होंगे और मोर्चा के साथियों के साथ इस प्रकार के राहुल गांधी के बयान को हम लोग निंदा करेंगे धरना प्रदर्शन के माध्यम से।
हुई है।
देखिए, जिस प्रकार का घटना Nawada में हुआ है, निश्चित रूप से इस घटना से हम सब लोग मर्माहत है। इस प्रकार के घटना में तेजस्वी जी हो चाहे कोई पार्टी के लोग को राजनीति करने का कोई औचित्य ही नहीं है। जो घटना हुआ है, दलित समाज के साथ घटना हुआ है, चाहे घटना किसी के साथ हो, त्वरित कार्रवाई Bihar सरकार ने या प्रशासन ने त्वरित कार्रवाई करते हुए उस पर गिरफ्तारी भी की है और जो बचा हुआ लोग है उनका भी गिरफ्तारी त्वरित कार्रवाई करते हुए प्रशासन कर रही है। पूर्ण तक कार्रवाई होगी, कोई बचने वाला उस घटना से नहीं है। लेकिन इस घटना के यार में जो लोग राजनीति कर रहे हैं वैसे लोगों को राजनीति करने का कोई उचित नहीं है, वैसे लोगों को शर्म लगना चाहिए।
मांझी जी आपके कैबिनेट में, केंद्र में मंत्री हैं, Tejashwi Yadav कह रहे हैं कि वो मांझी नहीं शर्मा हो गए।
Tejashwi Yadav जी स्वयं को अति पिछड़ा नहीं होते हुए और वो अति पिछड़ा का अधिकार खा रहे हैं, तो उनको इस प्रकार के मांझी जी पर कमेंट करना, मांझी जी पर कमेंट आज तेजस्वी जी नहीं किए हैं, उनके पिताजी ही दलित समाज को लगातार अपमानित करते रहे हैं। तो आज तेजस्वी जी मांझी जी को अपमानित, एक महादलित के बेटा को अपमानित यदि कर रहे हैं तो उनको ऐसा लग रहा है, तो इस ऐसी इस प्रकार के Tejashwi Yadav जी के बयान को हम निंदा करते हैं।